नफ़रत की ये आग कहां जाकर थमेगी? क्या कोई हद है इसकी? मुसलमान और उनके धार्मिक स्थल निशाने पर हैं। मस्जिद दरगाहों को लेकर ये अफवाहें दिलो दिमाग में भर दी गईं कि इनकी बुनियाद मंदिर ढहाकर रखी गई थी। कभी बाबरी मस्जिद तक ये दावा था, लेकिन अब बनारस की Gyanvapi Masjid, मथुरा की Shahi Eidgah, क़ुतुबमीनार की कुव्वत-उल-इस्लाम मस्जिद को लेकर संकट गहरा गया है और इन दावों पर कोर्ट में सुनवाई चल रही है। अब तो हद हो गई। भारत की विश्वविख्यात Dargah Ajmer Sharif, जहां Khawaja Gareeb Nawaz का मजार, वहां Dargah में मंदिर होने के दावे किए जाने लगे हैं। महाराणा प्रताप सेना के अध्यक्ष राजवर्धन सिंह परमार ने राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पीएम मोदी को एक पत्र लिखा है। इसमें परमार ने कहा, Ajmer Dargah पहले मंदिर थी, पुरातत्व विभाग से इसकी जांच कराई जाए। याद रहे कि भारत के प्रधानमंत्री Khawaja Gareeb Nawaz के हर सालाना उर्स में चादर भेजा करते हैं। हाल ही में Gyanvapi Masjid के वजूखाने में कथित शिवलिंग के विवाद के बीच इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल के अध्यक्ष और नबीर आला हजरत मौलाना तौकीर रजा खान ने बरेली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें मौलाना ने रंज और तंज में कहा था कि भारत की सभी जामा मस्जिदों में एक वजूखाना है और इस तरह वहाँ फव्वारा है, तो जाओ वहाँ फव्वारे को शिवलिंग बताकर मस्जिदों पर कब्जा कर लो। Ajmer Sharif में Khawaja Gareeb Nawaz की Dargah परिसर में भी एक वजूखाना है, वहाँ भी कब्जा कर लो। मौलाना ने तो महज तंज में Khawaja Gareeb Nawaz की Dargah का जिक्र किया था, लेकिन अब वहाँ भी मंदिर का राग छेड़ दिया गया है। देश की कई दूसरी मस्जिदें, दरगाहें भी विवाद की जद में हैं या आगे लाई जा सकती हैं। तो सवाल ये है कि क्या ये सिलसिला हाल फिलहाल में रुकेगा? ऐसा नहीं है कि ये कोई चंद लोगों का ग्रुप है जो नफरत और विवादों को हवा देता है, या राजस्थान में चुनाव होने वाले हैं इसलिए ये Dargah का मुद्दा उछाला गया है। Ajmer की Dargah से करोड़ों लोगों की अकीदत है। वे भारत में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में हैं। सभी धर्मों के लोग वहाँ हाजिरी देने पहुँचते हैं। सभी राजनीतिक दलों की ओर से भी Dargah पर चादर भेजी जाती है। इसके बाद भी Dargah को विवाद में लाने की कोशिशें शुरू हो गई हैं, तो ये अनायास नहीं है। इसके पीछे एक बड़ी साजिश नज़र आती है। भारत में 1991 एक्ट है। बाबरी मस्जिद का विवाद जब चरम पर था तो इसे बनाया गया था। ये कानून कहता है कि 1947 से पहले भारत में जो भी धार्मिक स्थल हैं उन्हें किसी दूसरे धार्मिक स्थल में नहीं बदला जाएगा, ना ही अदालतों में इनको लेकर वाद होंगे। लेकिन फिर भी Shahi Eidgah और ज्ञानवापी के मामले अदालती प्रक्रिया में आ गए हैं और मुस्लिम समुदाय उसी 1991 के कानून के पालन की मांग कर रहा है। हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन ओवैसी लगातार कानून के अनुपालन की मांग उठा रहे हैं और इन दावों और पुरातत्व विभाग की जांच को कानून का उल्लंघन बता रहे हैं। इन घटनाक्रमों को लेकर अल्पसंख्यक मुसलमानों में बेचैनी का भाव बढ़ता जा रहा है। मौलाना तौकीर रजा ने हाल ही में दिल्ली में एक कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया था, जहां ये तय हुआ कि मुस्लिम समुदाय या उनके धार्मिक स्थलों को निशाना बनाए जाने के मामलों को लेकर एक प्रतिनिधिमंडल प्रधानमंत्री से मुलाकात करेगा और उनके सामने ये मांग रखी जाएगी कि नफ़रत के इस माहौल को रोका जाए।